आप सभी को नमन करता हूं और चार पंक्तियां महाराज अग्रसेन जी के चरणों में रखता हूं कि अग्रसेन जी कहलाते हैं अग्रोहा सम्राट, अग्रसेन जी कहलाते हैं अग्रोहा सम्राट, उनके आदर्शों का जग में अद्भुत रूप विराट। अग्रसेन जी ने समाज को दिया नया आकार, उनका सपना हम सबको ही करना है साकार, उनका सपना हम सबको ही करना है साकार। एक रुपया एक ईंट से सबको किया समान, और कम ही होते अग्रसेन जी जैसे पुरुष महान, कम ही होते अग्रसेन जी जैसे पुरुष महान।
वाह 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 बे रसिक जी, बहुत अच्छा।
और मुझे याद है एक अग्रवाल का नंबर भाई साहब हॉट सीट पे लग गया प्रधान जी। पहले प्रश्न में उसने कहा मैं अपनी लाइफ लाइन यूज करना चाहता हूं। तो अमिताभ जी ने पूछा कौन सी लाइफ लाइन? बोले फोन अ फ्रेंड। बोले जी किससे बात करेंगे? बोला जी मैं रामलाल से बात करूंगा। तो अमिताभ जी ने पूछा क्या आपको लगता है कि रामलाल जी आपके प्रश्न का सही उत्तर दे सकते हैं? अग्रवाल जी बोले उत्तर गया बाढ़ में, मुझे तो उससे पैसे लेने, साला मेरा फोन नहीं उठा रहा, कम से कम आपका तो उठाएगा। तो आप तो जहां फायदे का सौदा वहां कर लो।
हाँ, वाह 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 वाह
हाँ देखो सबकी आदत होती है, वो आदत जाती थोड़ी है। वो हमारे एक पंडित जी मित्र हैं, वो इतने भारी भरकम शादी में चले गए, कुर्सी पे जाके बैठ गए, हिला जुला गया नहीं। तो उन्होंने कहा वेटर से मंगा लो। एक वेटर को बुलाया, उन्होंने बोला इधर आ, क्या है? उन्होंने बोला जी पानी। तो बोला अच्छा दे दे। फिर दूसरे वेटर उधर खड़ा था, उसको आवाज दी, बोला इधर आ, क्या है? उन्होंने बोला जी पानी। बोला अच्छा तू भी दे दे। फिर तीसरे वेटर को आवाज दी, बोला इधर आ, क्या है? उन्होंने बोला जी पानी। उन्होंने बोला बेटा जल्दी से एक रसगुल्ला लिया, मेरा पानी अटक रहा है। अच्छा। तो किसी के कुछ अटकता है भाई साहब, किसी के कुछ, सबकी अपनी अपनी आदत होती है। तो अपन तो भाई साहब कभी लोग हैं, हमारी आदत अलग है। कविता क्या है, दो पंक्तियों में बताता हूं कि कविता एक आयुर्वेदिक औषधि है। कविता एक आयुर्वेदिक औषधि है, जितनी पुरानी उतनी ही गुणवती कहलाएगी। अरे अंग्रेजी की दवा नहीं जो एक्सपायर हो जाएगी, अरे अंग्रेजी की दवा नहीं जो एक्सपायर हो जाएगी।
वाह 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 वाह
तो आप सबको मैं चार पंक्तियों में होली की शुभकामनाएं देता हूं कि लाल गुलाबी नीला पीला रंग हमारे अंग चढ़े, लाल गुलाबी नीला पीला रंग हमारे अंग चढ़े, वैर भाव को भूल सके हम ऐसी ही कुछ भंग चढ़े, जाति धर्म के तौर तरीके अलग अलग अपने, लेकिन सबसे पहले दिल पर अपने भारत मां का रंग चढ़े, सबसे पहले दिल पर अपने भारत मां का रंग चढ़े।
वाह वाह बहुत अच्छे।
भारत माता की। ये देखो हास्य के लिए ज्यादा एनर्जी लगाने की जरूरत नहीं, दो पंक्तियों में हास्य निकलता है कि मैं अपने मकान मालिक से बोला, मैं अपने मकान मालिक से बोला, एक दिन लोग कहा करेंगे कि तुम्हारे मकान में एक बड़ा कवि Rasik Gupta रहता था, गुरु उस दिन तू पूरे मोहल्ले में छा जाएगा। बोला शाम तक किराया नहीं दिया तो वो दिन आज ही आ जाएगा।
जय हो, वाह वाह वाह, बहुत खूब।
हाँ। और दो पंक्तियों का और मजा लीजिएगा कि मैं अपने मकान मालिक से, हमारे एक विदेशी मित्र बोले तुम्हारे यहाँ गंदगी ही गंदगी पड़ती थी। हमारे एक विदेशी मित्र बोले तुम्हारे यहाँ गंदगी ही गंदगी पड़ती दिखाई, जबकि हमारे यहाँ सफाई ही सफाई। और आपको लगे मैंने पूरे हिंदुस्तान की संस्कृति की तरफ से, पूरे अग्रवाल समाज की तरफ से एक पंक्ति में उसे जो उत्तर दिया वो उत्तर आपके मन का उत्तर था। तब एक बार यहां से वहां तक जितने मेरे अग्रबंधु बैठे हैं वो सब मुझे आशीर्वाद देना कि हमारे एक विदेशी मित्र बोले तुम्हारे यहां गंदगी ही गंदगी पड़ती है दिखाई, जबकि हमारे यहां सफाई ही सफाई। तो मैंने कहा तुम तो कीड़े मकोड़े कॉकरोच सब तल के खा जाते हो मेरे भाई, इसीलिए रहती है वहां इतनी सफाई, इसीलिए रहती है वहां इतनी सफाई।
वाह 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 वाह
और बाकी रही बात सफाई की, हाँ हम में से कुछ नालायक सड़कों पर कूड़ा फेंकते हैं, लेकिन माँ बाप को घर में रखते हैं, और तुम लोग कूड़े को घर में रखते हो और माँ बाप को सड़कों पर फेंक देते हो।
वाह
यह तुम्हारी संस्कृति में और हमारी संस्कृति में अंतर है। और जब से स्वच्छ भारत अभियान की स्थापना हुई है बहुत बड़ा परिवर्तन आ गया। गर्ग साहब, मैं तो अभी आ रहा था, रास्ते में एक जगह कूड़ा पड़ा देखा, मैंने उठा के डस्टबिन में डाल दिया। दो आदमी खड़े थे, ताली बजाने लगे, दिल को बड़ा अच्छा लगा। बाद में पता चला वो तो साढ़े तंबाकू कूट रहे थे। तो यहां पता नहीं चल रहा ताली बज रही है कि तंबाकू कूट रहा है। एक बार यहां से वहां तक सारे मिल करके तालियां बजा दो। मैं चार पंक्तियां हमारे जितने बुजुर्ग यहाँ उपस्थित हैं मैं उनके चरणों में रखना चाहता हूँ। होली की, होली के मौके पे वो बताया था ना अनिल भाई ने, जब तक चरणों में नहीं रखोगे ये ताली नहीं बजाऊंगे, इसलिए रख रहा हूं मैं कि बिना सूरज कली कोई कभी भी खिल नहीं सकती, बिना सूरज कली कोई कभी भी खिल नहीं सकती, अगर हो नींव ताकतवर इमारत हिल नहीं सकती। जमाने का बड़ा दस्तूर बस ये याद रख लेना, बुजुर्गों की दुआ के बिन सफलता मिल नहीं सकती, बुजुर्गों की दुआ के बिन सफलता मिल नहीं सकती।
वाह वाह।
और नेता जब तक जेल ना जाए उसे सफलता मिल नहीं सकती। नहीं, मेरा मतलब गांधी नेहरू जैसे बड़े नेता जेल गए तभी तो भारत को आज़ादी दिला पाए। मैं तो खुद कई बार दिल्ली की तिहाड़ जेल में जा चुका हूं। नहीं, वहां भी कवि सम्मेलन होता है। पहली बार राजेश जी लेके गए थे मुझे, राजेश हेतु, और ये सोच के वहां कवि सम्मेलन होता है कि कुछ सज-, कैदियों की सजा में कमी रह गई होगी तो पूरी हो जाएगी। तो भाई साहब पहली बार जब मैं कवि सम्मेलन करके निकला तो मैं स्कूटर पे था, एक व्यक्ति ने लिफ्ट मांग ली, मैंने पीछे बिठा लिया। थोड़ा आगे गया तो मैंने मेरे से पूछने लगा, मैंने पूछा भाई साहब आप यहाँ तिहाड़ में काम करते हो? नो बोला ना भाई साहब मैं तिहाड़ में काम नहीं करता। मैंने कहा अच्छा आपका कोई रिश्तेदार बंद होगा? नो बोला ना भाई साहब मैं तो खुद ही बंद था, आज ही छूटा हूं। मैंने कहा क्या करते हो? बोला जेब कतरा हूं। सुनते ही घबराया। मैं कहा इक्यासी सौ रुपये रखे, मैं कभी मामला साफ कर दिया हो। बोला कवि जी बिल्कुल मत घबराओ, घर जाके अपने इक्यासी सौ पूरे गिन लेना।
अरे इसे कैसे पता लगा, घबराहट दुगनी होगी भाई साहब। उसी घबराहट में लाल बत्ती पार कर गया। एक ट्रैफिक वाले ने रोक लिया, बोला सौ का चालान कटेगा। भाई साहब प्रधान जी उस दिन जिंदगी में पहली बार खुशी खुशी चालान कटवाया। मैं कहा रुपये चेक कर लूं, जेब में से निकाले गिने भाई साहब पूरे थे। सौ का चालान कटवा के बाकी अंदर अंटी में लगाए, जो पुरुषों की गुप्त जेब होती है। मैंने कहा यहां से नहीं निकल सकते। पीछे बिठा के जब चलने लगा, बोला कवि जी मेरी वजह से आपका सौ रुपये का चालान कटा, ये पकड़ो सौ रुपये। मैंने कहा भाई तेरे पे कहां था है, तिहाड़ में तो सिक्के तक नहीं ले जा सकते। मैं बोला क्यों अभी आपने सौ रुपये का चालान नहीं कटवाया? मैं कहा पुलिस वाले का ही मामला साफ कर दिया तने। अरे मैंने कहा भाई तने ये क्या करा, अरे वो चालान पे मेरा नाम लिखा है, मेरा एड्रेस लिखा है, मेरा फोन नंबर लिखा है, वो पुलिस वाले मुझे घर से उठा के ले जाएंगे। बोले भाई साहब कुछ नहीं होगा। मैंने कहा ऐसे कैसे नहीं होगा? बोला भाई साहब मानो। मैंने कहा ऐसे कैसे मानू? नो बोला नहीं मानते हो तो लो चालान बुक भी रख लो। ऐसे ऐसे निपटा निपटा देते हैं भाई साहब जेब कतरे। लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि उनके अंदर देशभक्ति नहीं होती। मैंने जेब कतरों की देशभक्ति देखी और चार पंक्तियां लिखी, मजा लेना और हाथों को खोलना, कि जेब कतरे का बेटा बोला, जेब कतरे का बेटा बोला, हे ईश्वर नहीं मांगता आपसे कोठी बंगला महल किले, ना इंग्लैंड में ना फ्रांस में ना इटली में, मुझे तो बस हर जन्म भारत में ही मिले।
वाह।
तो बाप बोला मैं धन्य हुआ, तालियां तो अब बजेंगी। बाप बोला मैं धन्य हुआ जो जेब कतरे का बेटा होकर भी तेरी रगों में देशभक्ति का रक्त बहता है। बेटा बोला ये बात नहीं है पापा, वहां ठंड इतनी ज्यादा है कि लोगों का हाथ अपनी जेब में ही रहता है।
बहुत अच्छे।
ऐसी देशभक्ति को मैं नमन करता हूं और उन छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चों को नमन करता हूं। हाँ, बच्चे मुझे बड़े प्रिय हैं। मैं तो एक बार स्कूल में चला गया, मुझे एक पप्पू मिला, नहीं वो नहीं, वो वाला नहीं जो आप सोच रहे हो। हाँ हाँ। तो मैंने उससे पूछा, मैंने कहा बेटा तू हर साल पास कैसे होता है? बोला अंकल नकल चला के। मैंने कहा बेटा कभी पकड़ा नहीं गया? बोला अंकल पकड़े जाने का सवाल ही नहीं, नकल हम हाथ पर लिखते हैं, जब चेकिंग करने वाले आते तो कर लो, अंदर तो कुछ निकलता ही नहीं। तो एक साल वो पप्पू फेल हो गया। तो मैंने उससे पूछा बेटा इस साल तूने इस टेक्नोलॉजी का प्रयोग नहीं किया? बोला अंकल किया था, किस्मत ही खराब थी। मैंने कहा कैसे? वो बोला ऐसे, नकल हाथ पर लिखी थी, अजब खेल हो गया, वॉशरूम में हाथ धो लिए, पप्पू फेल हो गया। हाँ, तो स्थितियां ऐसी हो जाती है, समय का अभाव है। तो मैं एक कविता पढ़ता हूं और आदेश हुआ है मंच से, तो एक कविता पढ़कर, एक हास्य की कविता पढ़ता हूं। आजकल दिल्ली में पोल्यूशन बहुत हो गया, पोल्यूशन की वजह से डेढ़ डेढ़ महीना कंस्ट्रक्शन बंद होती है, बड़ी मुश्किल होती है। तब मैंने प्रदूषण पर एक कविता लिखी, वो कविता मेरा सुनाने का मन है। अग्रवाल समाज से सभ्य समाज मुझे मिल नहीं सकता, मेरे अपने परिवार के लोग हैं यहाँ, एक बार हाथ उठा के मुझे आशीर्वाद दे, मैं कविता शुरू कर दूं।
हाँ रसिक जी, रसिक जी, एक निवेदन है, अगर आप स्वीकार कर लें तो हमारा मन है कि पत्थर वाली कविता आप सुना दें, वो ज्यादा बढ़िया रहेगा।
जी जी जी
एक बार तालियां बजाइए, एक अच्छी कविता का मैंने आग्रह किया उनसे।
जी जी।
पत्थर को लोग चोट पहुंचाने वाली चीज समझते हैं, लेकिन वो पत्थर क्या कहता है अपने बारे में, उसकी आत्मकथा एक कविता के माध्यम से आप तक कि मैं एक पत्थर हूं, मानव जन्म से ही मेरा गहरा नाता है और मेरा नाम लेने पर हर कोई थर-थर कांप जाता है।
स्वागत पढ़िएगा।
दंगा फसाद हड़ताल में मुझे विशेष इज्जत मिलती है और मुझे इस्तेमाल करके ही दंगाइयों की तबीयत खिलती है। मक्का में शैतान पर पत्थर मारने के लिए सारी दुनिया से लाखों लोग करोड़ों खर्च करके आते हैं और मेरे माध्यम से ही सदियों पुरानी परंपरा निभाते हैं। विश्व का आठवां आश्चर्य जिस पर करती है दुनिया नाज, मेरा ही मार्बल का रूप तराश दिया तो दूध में नहाया हुआ ताज, तराश दिया तो दूध में नहाया हुआ ताज। लैला ने भी कहा कोई पत्थर से ना मारे मेरे दीवाने को, लैला ने भी कहा कोई पत्थर से ना मारे मेरे दीवाने को, क्या मैं रह गया हूं सिर्फ मजनुओं का खून बहाने को। अरे मुझे इस्तेमाल करो सिर्फ मानवता के लिए, जैसे सर छुपाने को कोई घर बनाने को, जैसे सर छुपाने को कोई घर बनाने को। सुना है जब किसी की अकल पर पत्थर पड़ जाते हैं तो उनमें से कुछ नेता तो कुछ मंत्री बन जाते हैं। मानव वैज्ञानिक बनकर मंगल तक भी होकर आया है, लेकिन वहां से भी सिर्फ मेरे ही कुछ नमूने लाया है, लेकिन वहां से भी सिर्फ मेरे ही कुछ नमूने लाया है। प्राचीन काल से ही लोगों को पत्थर का महत्व समझ में आता था, इसीलिए तो इतिहास शिलालेखों पर लिखा जाता था। हो सकता है कल कोई ऐसा जलजला आए कि सब नष्ट हो जाए, तब दुनिया में सिर्फ शिलालेख ही रहेंगे और मानव के इतिहास की कहानी कहेंगे। काश ये बात यदि आतंकवादियों की समझ में आती तो तालिबान में भगवान बुद्ध की प्राचीन मूर्तियां यूं ना तोड़ी जाती। उन मूर्तियों को तोड़ने से वो समझते हैं कि इंसानियत सदा सदा के लिए सो गई। अरे यहां तो भगवान राम के छूने से पत्थर की अहिल्या भी जीवित हो गई। अरे यहां तो भगवान राम के छूने से पत्थर की अहिल्या भी जीवित हो गई। मैं तुच्छ होते हुए भी नदी के प्रचंड वेग का मुकाबला कर लेता हूं और कई बार तो घिस घिस कर स्वयं ही शिवलिंग का रूप धर लेता हूं। कई बार घिस घिस कर स्वयं ही शिवलिंग का रूप धर लेता हूं। कितनी ही बार किसी शिल्पी के प्रेम के वशीभूत होकर उसकी छैनी हथौड़ी की मार सह जाता हूं और एक मूर्ति के रूप में प्रकट होकर किसी देव की अनकही कहानी कह जाता हूं। और एक मूर्ति के रूप में प्रकट होकर किसी देव की अनकही कहानी कह जाता हूं। मैं किसी बड़े से बड़े पत्थर के घमंड को अपने छोटे से टुकड़े द्वारा पल भर में चूर कर सकता हूं और कभी ग्रेनाइट की पालिश द्वारा खुद शीशे का रूप धर सकता हूं और कभी ग्रेनाइट की पालिश द्वारा खुद शीशे का रूप धर सकता हूं।
एक बार तालियां आप बजा दीजिए जरा। कि जिस प्रकार घर बनाने वाले खुद बेघर होते हैं, जिस प्रकार घर बनाने वाले खुद बेघर होते हैं, लेकिन उन घरों के नीचे उनका खून पसीना गड़ा होता है, उसी प्रकार नींव का पत्थर खुद नजर नहीं आता, लेकिन पूरा भवन उसी नींव के पत्थर पर खड़ा होता है। चाहे कितनी ही ढलान हो, मैं बस ट्रक कार की ओट बन जाता हूं और अपनी छाती पर टनों वजन हंसते हंसते सह जाता हूं। इतना करने पर भी मानव न जाने किस हवा में बहता है, और मेरा कलेजा तो तब फटता है जब कोई किसी को पत्थर दिल इंसान कहता है, जब कोई किसी को पत्थर दिल इंसान कहता है। जब कोई मुझे राह में फेंक दे तो भी ठोकर खाने वाला मुझे ही भला बुरा कहता है, लेकिन पत्थर होते हुए मेरा दिल इंसान की तरह किसी से बदला नहीं लेता है। लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जो मुझे वहीं छोड़ बार बार ठोकर खाते हैं। ऐसे इंसान जीवन में सिर्फ हाथ मलते रह जाते हैं। अरे राह में मुझे यूं छोड़ जाने के पीछे कोई तर्क होना चाहिए। अरे इंसान और जानवर में कुछ तो फर्क होना चाहिए। अरे इंसान और जानवर में कुछ तो फर्क होना चाहिए। जरा सोचो, पत्थरों के बिना नलनील लंका जाने के लिए पुल कैसे बनाते, और बिना पुल बने श्री राम लंका पर विजय की खुशी कैसे मनाते। इसी प्रकार जब कोई अनोखा काम करके दिखाता है तो वो मील का पत्थर कहलाता है, तो वो मील का पत्थर कहलाता है। और अंतिम पंक्तियां कविता की, जिसके लिए पूरी कविता लिखी, कि जब कोई सड़क बनाने वाला मुझ पर हथौड़ा बजाता है, चोट करता है, मैं तब भी अपना धर्म नहीं छोड़ता। अरे खुद टूट जाता हूं लेकिन तोड़ने वाले का दिल नहीं तोड़ता, लेकिन तोड़ने वाले का दिल नहीं तोड़ता। लेकिन मेरा दिल तो तब टूटा जब कश्मीर ने भारत के खिलाफ लगाए नारे और देश की रक्षा के लिए तैनात सेना पर पत्थर मारे। उस वक्त मैं अंदर ही अंदर फूट फूट कर रोता हूं और अपने पत्थर होने पर पहली बार शर्मिंदा होता हूं, और अपने पत्थर होने पर पहली बार शर्मिंदा होता हूं, और अपने पत्थर होने पर पहली बार।